Hello friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। इस तरीके का आज सीखेंगे दरी बनाना, floor mat, door mat, carpet कुछ भी कह लीजिए, बहुत ही इजी तरीके से और बिल्कुल नया तरीका है, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। मैंने यहाँ पे लिया है दुपट्टे, साड़ियाँ जो भी हो आपके पास ले लीजिए, जॉर्जेट शिफॉन मटेरियल में, क्योंकि कपड़ा सॉफ्ट रहता है और ईजिली हमारी सिलाई भी लग जाएगी। करना क्या है, लेंथ वाइज मैंने थ्री थ्री इंच पे कट लगाए हुए हैं। इसको फाड़ते हुए हमें स्ट्रिप को अलग अलग कर लेना है। तो यहाँ पर मैं दिखा देती हूँ मैंने कितना लिया है। देखिए थ्री इंच पे ही इसको कट किया है, थ्री इंच से ज़्यादा मत लीजिएगा वरना फिर मोटा हो जाएगा, मतलब जो भी हमारी चोटी बनेगी ना वो मोटी हो जाएगी, इसलिए थ्री इंच काफ़ी है। थ्री इंच पर कट लगा लीजिए और स्ट्रिप को ऐसे फाड़ते हुए अलग कर लीजिए। तो जितना भी आप बड़ा छोटा बनाना चाहते हो सारे कपड़े की पट्टियों को इस तरीके से हमें अलग कर लेना है। तो यहाँ पर मेरे पास खूब सारी हो चुकी हैं। अब इनसे हम बनाएंगे चोटी, बिल्कुल बेसिक और सिंपल तरीका, बस आगे इसमें कुछ ट्विस्ट आएगा जो अभी बिल्कुल नया होगा तरीका इसको बनाने का। तीन स्ट्रिप ली है मैंने, इसको नॉट लगा लिया है और जैसे सिंपल चोटी बनाते हैं ना गुथ वाली, बिल्कुल हमें वैसे बना लेना है। तो हमें सिंपल चोटी बनानी है और जहाँ कपड़ा कम होगा वहाँ आप पट्टी को बढ़ाते जाइए। तो कहीं भी डोर के कुंडे वगैरह में फंसा लीजिए, मैं यहाँ ड्रॉर पे फंसा ले रही हूँ क्योंकि यहाँ मैं ना इजी तरीके से बैठ के बना लेती हूँ। तो जब भी मैं इस तरीके से डोरमेट बनाती हूँ तो यहीं पर बनाती हूँ। अब देखिए सिंपल हमें चोटी बनाते जाना है। तो देखिए यहाँ पर मेरी चोटी इतनी बन चुकी है, बस इसी तरीके से सिंपल चोटी बनाना है। जहाँ पे कपड़ा कम होगा या तो आप सुई धागे से हाथों से इसको टक कर लीजिए, और मैं तो सिर्फ इसको अंदर की तरफ ही फंसा लेती हूँ फोल्ड करके, क्योंकि अभी सब सिलाई में चला जाएगा। और जब सिलाई करके इस ट्रिक से नहीं भी बनाती हूँ ना, जब भी मैं ऐसे ही कर लेती हूँ, अंदर की तरफ कपड़े को फोल्ड कर लीजिए, उसी पट्टी में रैप कर लीजिए, क्योंकि जो ये चोटी वाला पैटर्न बन रहा है ना, इसी में आपका जो कपड़ा जहाँ पे ज्वाइन हुआ है ये अंदर की तरफ चला जाता है और कहीं से भी कुछ पता नहीं चलता। तो अगर आप चाहो तो थोड़ी सी आपकी मेहनत बच जाएगी, या ये कह लीजिए थोड़ा सा टाइम बच जाएगा आपका। सुई धागा लेकर बैठने से अच्छा है आप कपड़े को अंदर की तरफ टर्न कर लीजिए और पूरे पर चोटी बनाते जाइए। बस इसी तरीके से हमें चोटी बनाना कंटिन्यू रखना है। और देखिए मैंने खूब सारी बना ली है, मतलब ये पूरी लंबाई में ही एक लड़ी बन चुकी है। अब यहाँ मैंने कपड़े का पीस लिया है, ये है ट्वेंटी बाई फोर्टीन का परफेक्ट साइज़ है डोरमेट के अकॉर्डिंग। बेडशीट का कपड़ा लिया, आप कोई भी मोटा कपड़ा ले सकते हो, बस पीस हमारा मोटा होना चाहिए। चारों तरफ से उसको फोल्ड कर लिया है ताकि कोई धागे रेशे ना हो। मशीन पे आ चुके हैं, अब स्टिच करने की बारी। देखिए मैंने यहाँ पे लिया है एटीन नंबर की निडल, ठीक है, और यहाँ पे मैंने टेंशन को कर लीजिए फाइव नंबर पे, इसको फाइव नंबर पे कर लिया है। सुई हमने लगा ली है एटीन नंबर की। अब दोनों साइड से हमें हाफ हाफ इंच का मार्जिन छोड़ देना है। तो देखिए जो कपड़े की चोटी बनाई थी मैंने, जहाँ पे नॉट लगा है और कपड़ा आगे की तरफ छूटा हुआ है, इसको आप इग्नोर करिए, ये मैं बाद में कट कर दूंगी। हाफ इंच का देखिए जो बेस है उस पर मैंने मार्जिन छोड़ा हुआ है साइड से, हाफ इंच ऊपर के साइड और साइड में।
उतना छोड़ देना है और हमें जहाँ चोटी बनानी शुरू की थी ना, वहाँ से हमें स्टिच करना स्टार्ट कर लेना है। आप चाहो तो बिल्कुल कॉर्नर से भी स्टिच कर सकते हो। मैंने हाफ इंच का जो साइड में मार्जिन इसलिए छोड़ा है कि वहाँ पे मैं लास्ट में एक बॉर्डर जैसा बना दूंगी दूसरे कलर में, तो देखने में और अच्छा लगेगा। अब ये क्रिएटिविटी आप खुद से भी कर सकते हो, अलग कलर कॉम्बिनेशन को चूज़ करके, या फिर पीछे की तरफ फोल्ड कर दीजिए कपड़े को, दोनों तरीके से ठीक है। तो इसमें नई बात यह है कि देखिए इस चोटी को मैं मशीन से स्टिच कर रही हूँ। हाथों से टक करते हैं तो उसको दोनों साइड यूज़ करते हैं उस तरीके के डोरमैट को, पर होता क्या है, आप जितना भी उसमें हाथ से टक करने की मेहनत पड़ती है और वो हल्का सा टोपी की तरीके मतलब उठने लगता है। और इस तरीके से आप बनाओगे ना, ये बहुत मजबूत बनते हैं, क्योंकि सिलाई मशीन से स्टिच किया है तो कहीं से खुलने का सवाल भी नहीं है और बिल्कुल फ्लैट रहता है। तो इस तरीके से पुराने कपड़े हैं तो आप बड़े साइज़ में, छोटे साइज़ में फ्लोर मैट बड़े से बड़े साइज़ में बना सकते हो। तो देखिए कितना प्यारा ये पूरा पैटर्न बनता जाएगा। तो चारों तरफ से हमें हाफ इंच का मार्जिन छोड़ देना है और घुमाते हुए स्टिच करना है। तो ये बिल्कुल बेसिक जो शेप है, रेक्टेंगल शेप जो मैं बना रही हूँ डोरमैट के साइज़ का, आप इसे किसी भी शेप में और किसी भी साइज़ में बना सकते हो। देखिए सिंपल सिलाई करते जा रही हूँ और ये बहुत जल्दी हो जाता है, मतलब जब हाथों से आप टक करने बैठते हो ना, उससे जल्दी ये मशीन से बनता है। तो देखिए मेरी अम्ब्रेला मशीन है, आपकी सिंपल सिलाई मशीन है, बस आप दो चीज़ों का ध्यान रखिएगा। आप नीडल यूज़ करिए एटीन नंबर की और जो टाके होते हैं वो आप फाइव नंबर पर कर लीजिए। जितने बड़े टाके आएंगे मतलब उतने अच्छे से ये बन जाएगा। अब देखिए जो जहाँ से मैंने स्टार्ट किया था ना, वहाँ पे आ चुके हैं। रिपीट कर लेंगे पैटर्न को इसी के नीचे से, तो ये हमारा भरता जाएगा, मतलब जो स्पेस देख रहे हो कपड़े का, ये आपका पूरा फिल होता जाएगा और ये पैटर्न रिपीट होता जाएगा आपका। बस जो चोटी बनाई है इस तरीके से रिपीट करते जाइए, स्टिच करते जाइए। तो बिल्कुल लंबी लड़ी है, जितने भी कलर ऐड करने हैं आप ऐड करते जाइए। तो देखिए स्टिच करते हुए आधे से ज़्यादा मैंने फिल कर लिया है, बस बीच में रह गया है। देखिए पीछे ऐसे सिलाइयाँ आती जाएंगी और ये आपका काफ़ी मजबूत बनेगा। तो हमें सिर्फ रिपीट करते जाना है। लास्ट में मैं दिखाती हूँ कैसे आपको करना है। देखिए बिल्कुल थोड़ा सा स्पेस बचा है, सिर्फ एक चोटी के बराबर, तो इसको आप अपने अकॉर्डिंग भी एडजस्ट कर लीजिएगा।
एडजस्ट।
अब देखिए सिर्फ एक चोटी के बराबर है तो पूरा हमें स्टिच कर लेना है। लास्ट पे आएंगे तो क्या करेंगे, सबसे पहले मैं यहाँ पर लगा लूँगी क्लोथ पिन ताकि ये खुले ना। जो कट करूँगी चोटी उस वाला वो पार्ट भी ना खुले और जो स्टिच करना है वो भी ना खुले। तो इस तरीके से देखिए पकड़ बनी रहेगी और इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। तो जो मैंने चोटी बनाई है ना, इसको आप कपड़े की पट्टी समझिए। जब आप कपड़े की पट्टी समझोगे ना तो आपको ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा किस तरीके से हमें यहाँ पे फिक्स करना है। बस घुमा घुमा के चारों तरफ से सिल के अच्छे से पक्का कर लीजिए ताकि कभी भी खुले ना। जब भी आप वॉश करो या इसको यूज़ करो तो ये खुले ना और मजबूती के साथ हमारा स्टिच हो जाए।
यहाँ पे पूरा जो है फिल कर लिया है मैंने, कंप्लीट हो चुका है। अब देखिए साइड जो हमारा मार्जिन दिख रहा है कपड़े का उसे फिल करेंगे। तो आप चाहो तो कोई डार्क कलर में या कोई भी कलर की पट्टी लेके पूरा फिल कर लीजिए। तो जो मैंने कट किया था जिसमें क्लोथ पिन लगा हुआ था वही पट्टी लेकर मैं पूरा बॉर्डर बना लूँगी। तो बॉर्डर बिल्कुल अलग से दिखेगा और अच्छा भी लगता है। आप चाहो तो पीछे की तरफ कपड़े को फोल्ड करके भी मतलब हाथों से ही टक कर सकते हो। तो यहाँ मशीन चल रही है तो मशीन से ही बनाएंगे। देखिए इस तरीके से छोड़ देना है या आप फोल्ड भी कर सकते हो। तो मैं फोल्ड करके बनाऊंगी और कॉर्नर से बिल्कुल मत करिएगा, थोड़ा कॉर्नर से पीछे की तरफ या आगे बढ़ के करिए या फिर कॉर्नर छोड़ के पीछे की तरफ से करिएगा। कॉर्नर पे हमारा जो जॉइंट दिखता है या कोई फिनिशिंग नहीं आती, थोड़ा सा भद्दा लगता है। तो इस तरीके से देखिए मैं इसको भी सिंपल तरीके से सिल रही हूँ। और जो स्टार्टिंग में मैंने छोड़ा था ना पट्टी को, कहा था बाद में उसको कट कर लेंगे, कट कर लिया है मैंने। कट करने के बाद उसको भी हल्का सा फोल्ड कर लिया है और जो बॉर्डर बना रहे हैं ना इसको उसके ऊपर ओवरलैप करा देंगे। तो जो भी एक्स्ट्रा मार्जिन है, जो भी रफ है जैसे, वो अंदर की तरफ दब चुके हैं और बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमारा ये बन जाएगा। तो जिस शेप में कपड़ा है उसी शेप में हमको स्टिच करना। अगर कहीं दिक्कत आती है तो आप फुट से इसको ऐसे निकाल लीजिए मशीन के फुट से और उसको हाथ से सेट करके पूरे पर सिलाई लगा लीजिए। तो सिंपल आप पूरा स्टिच कर लेना है। लास्ट में आ चुके हैं देखिए। तो क्या करेंगे, इस तरीके से मैं नॉट को खोल ले रही हूँ और नॉट को खोलने के बाद हमें कट कर लेना है। कपड़ा छोटा हो तो फोल्ड कर लीजिए, ज़्यादा हो तो कट कर लीजिए। यहाँ मैं कट कर रही हूँ क्योंकि मेरा ज़्यादा था ये। अब इसी के ऊपर दूसरी वाली जो फाइनल मैं लगा रही हूँ बॉर्डर, इसी को ओवरलैप कराते अच्छे से पक्का कर लेंगे। यहाँ तो मैंने पक्का कर लिया है, इसे कट कर लेंगे। अब इसको भी फोल्ड कर लेंगे। तो जब आप छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखते हो और बिल्कुल फिनिशिंग से कोई चीज़ बनाते हो तो उसकी बात ही कुछ और हो जाती है। देखिए बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा ये बन चुका है प्यारा सा डोरमैट। तो मैंने डोरमैट के साइज़ में बनाया है, मैंने बनाया है ट्वेंटी बाई फोर्टीन का और ये परफेक्ट साइज़ है डोरमैट के अकॉर्डिंग। अब इसको आप बड़े साइज़ में, छोटे साइज़ में, बिल्कुल कारपेट बड़े-बड़े होते हैं, फ्लोर मैट, जितने भी पुराने कपड़े आपके यूज़ हो जाएंगे। और इसे आप वॉश भी कर सकते हो और फोल्ड करने पे इसकी थिकनेस देखिए। और इसे आप दो शेप में और बना सकते हो। राउंड शेप में देखिए मैं आइडिया लगा दे रही हूँ यहाँ पे, और एक ओवल शेप में। आप इसको ट्रायंगल में, हार्ट में, किसी भी शेप में बना लीजिए। बेस आपको उसी के अकॉर्डिंग कट करना है और पूरा फिल कर करते जाना है। तो देखिए ये था बिल्कुल सिंपल तरीका स्टिच करने का, बिल्कुल न्यू ट्रिक है इसको। हाथ से तो आप टक करके डोरमैट बनाते ही हो, तो एक बार ये वाला आइडिया ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक और यूज़फुल वीडियो के साथ। Thank you.